हेलो, ये देखिएगा, ये बना रही हूँ मैं अरहर की दाल। एक कटोरी ली है, जिसको तुअर की दाल भी कहा जाता है। ये देखिए, छोटा बाउल है। इसमें से निकाल लीजिए, वो लग गई थोड़ी सी इसमें। ये देखिए, छोटा बाउल है, कितना? वन कटोरी। इसको अब अच्छे से वॉश करना है दाल को। ये देखिएगा, दाल को जब तक वॉश करते रहिए, जब तक ये जैसे वाइट वाइट स्टार्च जो उसका निकल ना जाए ना, जब तक दालों को वॉश करना है, चाहे कोई सी भी दाल हो, अच्छे से वॉश करनी है। ये देखिए कैसा वाइट वाइट वाटर है इसका, हो गया इसका दाल का जो भी स्टार्च था वो निकल गया है पानी के ज़रिए। अब इसको ये देखिए इस तरीके से हो जानी चाहिए कि पानी के अंदर से दाल दिखे, बिल्कुल इस तरीके से हमने वॉश करनी है। ये देखिए वॉश कर दिया और एक कुकर लेना है। कुकर के अंदर ये दाल डाल देनी है अरहर की, जिसको तुअर की दाल भी कहा जाता है। एंटर कर दिए इसमें। अब ये गिलास दिखा रही हूँ मैं कि ये छोटा गिलास है, ज़्यादा बड़ा गिलास नहीं है, छोटा जो होता है वो गिलास है। वन वन ग्लास वाटर डालना है इसमें, देन फिर इसका हाफ ग्लास वाटर डालना है। देखिएगा अब इसके अंदर मसाले डालेंगे, हल्दी पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा आप देख सकते हो, स्पून जो खाने वाला स्पून होता है हमारा दाल, वो वाला स्पून है, उसमें कितना कितना डल रहा है। ये मिर्ची, लाल मिर्च ली है ये मैंने। ये है नमक। नमक मैं सेंधा नमक यूज़ करती हूँ और काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, मैं थोड़ा यूज़ करती हूँ। अभी जब हम इसको फ्राई करेंगे, जब भी मैं नमक डालूँगी, नमक और मिर्च, तो अभी हम इसमें अब विसल लगा देंगे। विसल लगाने के बाद देखिएगा कम से कम चार विसल लगनी चाहिए। और ये देखिए ऐसे बन के रेडी हो गई है दाल। अब इसके अंदर ना प्याज का, ये देखिएगा प्याज को अच्छे से कट करना है। ये देखिएगा बारीक बारीक प्याज को कट कर लेना है। तड़के के लिए ये यूज़ होगा। प्याज बारीक कर लो।
एक छोटा ग्राइंडर भी आता है प्याज का क्रश करने के लिए उसको बहुत बारीक, वो भी यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास वो है। मेरे पास था, वो ब्रेक हो गया। ये देखिएगा, मैं दिखा रही हूँ आपको कितने अच्छे से ये मैंने चॉप कर दिए हैं। अब साथ ही हम लेंगे एक टमाटर और एक मिर्च। टमाटर का आगे वाला पार्ट हटा देना है, जो डंडी वाला पार्ट होता है। और फिर इसको अच्छे से सेम जैसे प्याज को हमने कट किया था बारीक छोटे पीसेस में, उसी पर उसी तरीके से ना टमाटर को भी छोटे छोटे पीसेस में कट करना है। ये देखिएगा, सारे टमाटर कट गए। सेम मैं बोलूँगी, अगर आपके पास ग्राइंडर है छोटा वाला जो बाउल टाइप में आता है, उससे भी क्रश कर सकते हो आप टमाटर प्याज को, मिर्ची को। मेरा ब्रेक हो गया था इसलिए मैंने यूज़ नहीं कर पाई उसको, इसलिए। और ये मिर्ची मेरी सूखी हुई थी इसलिए, क्योंकि मिर्ची ख़त्म हो गई थी मेरे पास, एक ही मिर्ची रखी हुई थी और वो भी हल्की ड्राई हो रही थी। आपके पास ताज़ी हो तो आप यूज़ कर लेना। मेरे पास ड्राई थी, टेस्ट फ्लेवर के लिए मैंने मेरे को डालनी थी, इसलिए मैंने ड्राई डाल दी। देन ये है लहसुन छिले हुए, इसमें से एक कली ही आपने डालनी है लहसुन की, ज़्यादा नहीं डालनी है। टेस्ट के लिए, फ्लेवर के लिए खाली तड़के में एक फ्लेवर सा आ जाता है, अच्छा लगता है जो लहसुन का, वो फ्लेवर के लिए हमने ये डालना है। और इसको भी सेम उसी तरीके से बारीक बारीक कट कर लेना है, बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में इसको कट कर लेना है। ये देखिएगा छोटे छोटे पीसेस में हो गए, इसको अच्छे से चॉप कर दिया मैंने, जितना छोटा हो सके उतना, क्योंकि मुंह में भी आता है ना बच्चों के तो फिर अच्छा नहीं लगता है कि मम्मा ये क्या है, मेरे को नहीं खानी है दाल, बच्चों के तो आदत है। और बाउल लेंगे आप, कढ़ाई ले लो, पतीली ले लो, जो भी हो। मैंने कढ़ाई ली है, इसमें मैं डालूँगी बटर। आपके पास कोई सा ही बटर हो आप वो ले लेना। मैंने बटर डाला इसके अंदर, मैंने प्रोबायोटिक बटर डाला है मैंने इसमें, आप कोई सा भी डाल सकते हो। अगर आप अमूल का डालोगे वो भी बहुत टेस्टी आता है, दाल के अंदर डलता है तो बहुत टेस्ट लगता है उसका। ये देखिए इस तरीके से मैंने हिला लिया है उसको थोड़ा सा तारे, ताकि वो कढ़ाई के अंदर पूरे में लग जाए। देन सबसे पहले हमने लहसुन डालने हैं।
लहसुन के साथ ही जीरा डालना है। मैं भूल गई थी लहसुन के साथ जीरा डालना, तो मैंने प्याज के बाद वो जीरा डाला। देखिएगा अभी थोड़े से ब्राउन हो जाएँगे ना, देखो ब्राउन हो गए हैं। ये देखिएगा कलर चेंज कर दिया इसने। और इसमें प्याज डाल देना। प्याज को हल्का सा ब्राउन होने पर अच्छे से ब्राउन करना है इसको। अच्छे से ब्राउन होने के बाद इसके अंदर हमने टमाटर डालने हैं। इसमें मैंने बटर डाल, बटर तो डाला ही था पहले, मैंने आपको दिखाया था। अब इसके अंदर वन स्पून मैंने देसी घी डाला है। देसी घी का भी टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। इसमें तेल ना ही यूज़ करो तो बेटर रहेगा, क्योंकि तेल का इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता अरहर की दाल में। कभी भी देसी घी मक्खन का टेस्ट जब डालोगे ना, मक्खन या देसी घी डालोगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैंने जीरा बाद में डाला है, आप लहसुन के साथ ही डालना, ज़्यादा टेस्ट आएगा। और मेरे पास हरी मिर्च नहीं थी, साबुत हरी हरी मिर्च नहीं थी। अगर आपके पास हो तो आप वो डाल सकते हैं। मैं बिना उसके ही बना रही हूँ, साबुत हरी मिर्च के। अगर साबुत हरी मिर्च इसके अंदर डाल जाए तो उसका फ्लेवर अलग ही टेस्ट आता है, बहुत अच्छा टेस्ट होता है वो। और इसके साथ ही हम डाल देंगे प्या वो टमाटर अच्छे से, इसको भी अच्छे से भून लेंगे टमाटर को। उसके बाद मिर्ची, थोड़ा सा नमक, नमक डालेंगे। देखिएगा पहले भी मैंने वन स्पून से कम ही नमक डाला था, अब भी मैंने हाफ स्पून डाला है। थोड़ा नमक और मिर्ची ज़रूर डालनी है। और ये आमचूर पाउडर डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा खटास के लिए। मुझे थोड़ी सी खट्टी सी दाल अच्छी लगती है थोड़ी सी, इसलिए मैंने थोड़ा सा आमचूर डाला है पाउडर। आपको नहीं डालना हो तो नहीं डालिएगा। अब इसमें थोड़ा सा एक चम्मच टाइप पानी डाल के इसको थोड़ी देर के लिए मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हल्का कर देंगे, गैस को हल्का कर देंगे और एक लिड लगा के इसको थोड़ा सा भुनने देंगे ताकि ये स्टीम में पक जाए कम से कम पाँच मिनट।
एक दो बार उसको खोल के देख लीजिएगा, पाँच मिनट के बीच में ए वन बार खोल के देखिएगा और उसको जो हल्के से टमाटर मैश हो गए हैं उसको थोड़े से अच्छे से मैश कर दीजिएगा टमाटर को, जो गल गए हैं टमाटर, ताकि वो प्रॉपरली मुँह में ना आ सके दाल के अंदर जब डालें हम। अब ये देखिए अच्छे से भुन गया है, पानी हमारा सूख गया है। ये देखिएगा कितने अच्छे से भुन गया है, बिल्कुल कढ़ाई ने छोड़ दिया उसको, चिपक नहीं रहा है बिल्कुल भी। अब इसको हम दाल के अंदर एंटर कर देंगे क्योंकि हमें एक विसल और लगानी है। ये देखिएगा दाल थोड़ी सी खड़ी खड़ी सी है, जो कितनी बार अच्छी नहीं लगती है, थोड़ी सी मैश करनी है हमने दाल को, तो इसलिए मैं इसके अंदर अब जितनी भी दाल और ये मसाला जो लगा हुआ है इसको निकाल लूँगी। थोड़ा सा पानी डाल दूँगी इसमें, गर्म ही पानी डालना आप अपनी दाल में, अगर पानी दाल के अंदर पानी कम हो तो। दाल के अंदर पानी कम है इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी, कम से कम आधा ग्लास के करीब मैंने ये पानी इसमें गर्म किया है, आप देख सकते होंगे। आधा गिलास पानी इसमें गर्म किया है और इसको गर्म होते के साथ ही मैं इसके अंदर एंटर कर दूँगी, क्योंकि हमें विसल लगानी है इसलिए मैंने इसको ऐसे किया है, नहीं तो अगर विसल लगाने की ज़रूरत नहीं होती है तो मैं इसी कढ़ाई के अंदर ही मैं इसको निकाल देती है। अभी मेरे को विसल लगानी है इसलिए आधा गिलास पानी डाल के मैंने कढ़ाई को साइड रखा। देन अब मैंने इसको मिक्स करके उस पानी के साथ वन विसल लगानी है। अब इसको लेट कर देंगे। ये देखिए वन विसल लग गई है और गैस बंद कर दीजिएगा। अब ये देखिएगा ये आया है कलर और ये आया है टेस्ट आया है। ये देखिए प्याज टमाटर ज़्यादा नहीं दिख रहे और एक एक दाना दिख रहा है दाल का।